भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह की आवाज में वो जादू है कि लोग पवन सिंह को भोजपुरी इंडस्ट्री का मोहम्मद रफी कहते हैं। खेसारी लाल यादव को भोजपुरी इंडस्ट्री का हिट मशीन और ट्रेंडिंग स्टार कहा जाता है। जानते हैं क्यों? क्योंकि खेसारी लाल यादव ने ये साबित कर दिखाया है कि उनका कोई भी गाना आता है तो वो गाना आते के साथ ही पाँच से दस घंटे के अंदर यूट्यूब पर मेन सेक्शन में ट्रेंड करने लगता है। और तो और उनका गाना कई दिनों तक ट्रेंडिंग लिस्ट में बना रहता है। शिल्पी राज भोजपुरी इंडस्ट्री के वो सिंगर है जो किसी भी कलाकार के गानों में आवाज दे दे तो वो गाना हिट होता ही है। शिल्पी की आवाज में वो जादू है जो किसी भी कलाकार को एक दिन में स्टार बना देती है। रितेश पांडे का हेलो कौन हो या लवंडिया लंदन से लाएँगे, ये दोनों गाना ऐसा गाना है जो शायद ही कोई नहीं सुना होगा। भोजपुरी के युवा गायक कल्लू का गाना नाच रे पतर की, ये गाना ऐसा गाना है जिस पर शायद ही किसी ने रील नहीं बनाया होगा। पवन सिंह का गाना हरी हरी ओढ़नी 2022 का ऐसा गाना है जो शायद ही किसी शादी ब्याह के मौके पर नहीं बजा होगा। और तो और ये गाना अब तक 25 करोड़ व्यूज का आंकड़ा क्रॉस कर चुका है। और तो और इस गाने पर अब तक दो मिलियन से ज्यादा रील भी बन चुका है। यानी इस इंडस्ट्री में ऐसे ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने अपनी कला का लोहा मनवाया है और इन लोगों ने बाहर के लोगों को भोजपुरी देखने और सुनने पर मजबूर कर दिया है। भोजपुरी इंडस्ट्री के कलाकारों का ही देन है कि आज हम और आप ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री और भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री ने अपना पैर जमा लिया है। शादी हो या पार्टी, भोजपुरी गाने सुनने को मिलते ही हैं। यूपी, बिहार, झारखंड की एक शादी ऐसी नहीं होती जहां भोजपुरी गाने ना बजे। भारत का कोई ऐसा कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं होगा जहां पवन सिंह का गाना लॉलीपॉप पर डांस नहीं हुआ होगा। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी और आपकी भोजपुरी इंडस्ट्री की किसी भी फिल्म या किसी गाने को कभी कोई ऑस्कर अवार्ड क्यों नहीं मिला? आपने कभी सोचा कि इतना बड़ा बड़ा रिकॉर्ड बनाने के बाद भी हमारी भोजपुरी भाषा, हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री, भोजपुरी गाने, भोजपुरी फिल्मों से लोग इतना नफरत क्यों करते हैं? तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानते हैं कि हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री बदनाम क्यों है, क्यों बाहर के लोग भोजपुरी गानों से इतना नफरत करते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। देखिए, ये सच है कि पवन सिंह का नाम आज ग्लोबल टॉप आर्टिस्ट की लिस्ट में नौवें नंबर पर है। ये सच है कि शिल्पी राज के गाने ट्रेंडिंग लिस्ट में लगातार बने रहते हैं। हम ये भी नहीं झुठला सकते कि भोजपुरी कलाकार अपनी इंडस्ट्री को बेहतर बनाने के लिए लगातार मेहनत कर रहे हैं। हर हर गंगे, माई और संघर्ष टू जैसी बड़ी-बड़ी फिल्में ला रहे हैं। लेकिन ये भी उतना ही सच है कि जो लोग आज भोजपुरी सिनेमा की, भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री की छवि सुधारने में लगे हैं, जो लोग दिन रात मेहनत करके इंडस्ट्री में अच्छे अच्छे साफ सुथरे गाने और फिल्में ला रहे हैं, उन्हीं लोगों ने एक वक्त में सबसे ज्यादा भोजपुरी इंडस्ट्री में अश्लीलता फैलाया है। पवन सिंह हो या खेसारी लाल यादव हो, कल्लू हो या राकेश मिश्रा हो, प्रमोद प्रेमी हो, इन लोगों ने सबसे ज्यादा अश्लील गाने गाए हैं। इन्हीं लोगों ने अपनी भोजपुरी भाषा के साथ सबसे ज्यादा खिलवाड़ किया है। सबसे पहले समाज की लड़कियों के नाम पर गाना बनाने वाले यही लोग हैं। महिलाओं के अंगों से खेलने की शुरुआत इन्हीं लोगों ने किया है। लड़कियों के अंग वस्त्रों पर गाना लाने का प्रचलन इन्हीं लोगों ने शुरू किया है। चोली को सलाई रिंग से खोलने वाले खेसारी लाल यादव ही हैं।
होठलाली चुसवाने वाले खेसारी लाल यादव थे और ऐसे अश्लील और घटिया गाना गाकर इन सारे कलाकारों ने अपने गानों पर लाखों व्यूज बटोरे हैं। और आज अगर खेसारी लाल यादव मीडिया में आकर कहते हैं कि मैं भोजपुरी इंडस्ट्री को बेहतर बनाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा हूं, मैं अपनी फिल्मों की शूटिंग की वजह से पिछले तीन चार दिनों से जगा हूं, सोया नहीं हूं, तो खेसारी की ऐसी बातों को सुनकर जरा भी दिल नहीं पिघलता है। अगर पवन सिंह कहते हैं कि मैं आपके लिए पहले से दुगना मेहनत कर रहा हूं, गाने की शूटिंग के लिए दो दिन से जगा हूं, तो पवन सिंह की ऐसी बातों को सुनकर उनके लिए जरा भी सहानुभूति नहीं निकलती, क्योंकि पवन सिंह वही कलाकार है जिन्होंने लड़कियों के ढोड़ी में उंगली डालकर बताया कि लड़कियों की ढोड़ी खिलवाड़ करने के लिए है। उन्होंने बताया कि अपने साथ काम करने वाली लड़कियों को चंद पैसे देकर आप उनके शरीर के साथ जैसे चाहे वैसे खेल सकते हैं और, और वो विरोध तक नहीं करेंगी, जिसका दुष्परिणाम यह है कि आज भोजपुरी के रोड छाप गायक और दो कौड़ी के कलाकार अपने गानों के वीडियो में अपने साथ काम करने वाली महिला कलाकार के ढोड़ी में कोका कोला डालते हुए नजर आते हैं, तो कभी कोई ढोड़ी पर धान पीटता है, तो कोई उसी ढोड़ी में लकड़ी डालकर खोदता है, तो कोई ढोड़ी पर ड्रिलिंग मशीन चलाता है, तो कोई ढोड़ी में पानी डालता है। तो पवन सिंह हो या मनोज तिवारी हो, खेसारी लाल यादव हो या राकेश मिश्रा हो, अगर आपने अपनी भाषा के साथ खिलवाड़ किया है, अगर आपने अपनी भाषा को बदनाम किया है, अगर खेसारी लाल यादव और पवन सिंह जैसे बड़े सुपरस्टार ने अपनी इंडस्ट्री को दो कौड़ी का इंडस्ट्री आज बनाया है, तो आज इनकी ही जिम्मेदारी बनती है कि ये दिन रात मेहनत करके अपनी इंडस्ट्री, अपनी भाषा की छवि को सुधारें, क्योंकि इन्हीं कलाकारों ने छोटे कलाकारों का हिम्मत बढ़ाया है, जिसका then है कि वो लोग व्यूज के चक्कर में भोजपुरी के लाखों करोड़ों दर्शकों को गानों के नाम पर सॉफ्ट पॉर्न दिखा रहे हैं। और यही कारण है कि इतने बड़े-बड़े अचीवमेंट के बावजूद भी लोग भोजपुरी भाषा, भोजपुरी इंडस्ट्री को हीन भावना से देखते हैं। बाकी आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।